पर खत्रे के बादल मंडिरा ने शुरू हो गए दोस्तों जहां तमिलाडव में जहां बीजबी के सरकार भी नहीं है वहां ऐसा लग रहा है दोस्तों कि लोकसवा चुनाब में भी बीजे पी को तगड़ा जटका लगने वाला है क्यूंकि पार्टी के जो नेता है वह ऐसी-ऐसी करामात कर रहे हैं ऐसी ऐसी कर तूते कर रहे हैं कि उससे पार्टी का नाम तो खराब हो ही रहा है वहीं 2024 में चुनाब जीतने के आसार भी कब नज़रा रहे है दोस्तों नमस्कार मेरा नाम जैंदी जा और आप देख रहे हैं दिरेशन दोस्तों तमिलाडू में BJP के अंदर खाने जो बवाल मचा हुआ है वो बेहद हैरान कर देने वाला है क्योंकि इस बवाल की जो तस्वीरे हैं वो साफ सीधे तोर पर पार्टी के मुख्याले में कार्याले में नजर आ रही है दोस्तों पूरा मामला सीधे तोर पर पार्टी में दो गुटों के बीच मारपीट का मामला है और कैसे शुरू हुआ कहां से शुरू हुआ कि धर जाकर खताब हुआ यह आपको पूरा मामला क्या है बताते हैं दोस्तों स्क्रीन पर आपको इस वक्त में इस कुर्सियां फेकनी शुरू कर दीजिया तब लाडू बीजे पीक बैठक चल रही थी और बैठक के वीज में हुआ यह कि दो गुट आपस में भिड़ गए और इतना ज्यादा भिड़ गए कि एक दूसरे पर कुर्सियां फेकी जानी शुरू हो गई मामला इतना खराब हो गय उसके बाद पूरा मामला तफ्तीश से आपको बताएंगे जानकारी आपको बताएंगे लेकिन उससे पहले आप यह वीडियो देखे दोस्तों जहां बीजे पीके दो गुटों के नेता एक दूसरे पर ही कुर्सियां फेकते हुए नजर आ रहे हैं यह वीडियो देखे दो जैसा आपने देखा कि तमिलनाडू में बीजे पीके दो गुट बट गये पहली बात तो और यह जो गुट हैं यह पदों को लेकर हैं मतलब किसको क्या पद मिलना चाहिए इस बात को लेकर मारंपीट शुरू हो गई है मारपीट शुरू हो गई है इतनी जादा मारपीट शुरू हो गई कि कुर्सी फेका जाना शुरू हो गया वीडियो में आपने देखा होगा किस तरह से हवा में कुर्सियां उच्छाली जा रही है पंखे में कुर्सियां लग रही है रोकने की कोशिश की जा रही है वंधियम शंकरपुरम और कल्ला कुरुची निर्वाचन छेत्रों के लिए शक्ति केंद्र पदों के अनुमती देने के लिए शंकरपुरम के एक वेडिंग हॉल में भारतिये जनता पार्टी के बैठक बुलाए गई थी अब उस बैठक में हुआ क्या यह सुनिए बैठक में हुआ यह कि यहां बैठक के दौरान कल्ला कुरुची जिला भाजपा प्रमुख ने कथे तोर पर शक्ति केंद्र के सदस्यों के नामों में बदलाव किया था इसको लेकर अरूर रवी और वेस्ट यूनियन सचेव राम चंदरन के समर्थकों के बीच बहस हो गई दोनों के इसी हुई वह आपने वीडियो देखा होगा वीडियो से आप समझ पा रहे होगे किस तरीके से जड़प हुई है और किस तरह से एक दूसरे पर कुर्सिया फेकी जानी शुरू हो गई तिया यह जो लडाई है यह पदों को लेकर खीचतान की लडाई है बीजेपी के अलग एक के बाद एक केडर है और एक के बाद एक पर्ड है तो आप अपनी समस्या जो है सीधे तो पर अलकमान के पास पहुचा सकते हैं और वह उसका निशकर्ष निकालेंगे वह उसका हल निकालेंगे लेकिन अगर हल निकाला गया होता तो तमिलाडू में अंदर खाने इस तरीक चुनाब में जो पार्टी जीत नहीं सकी वह लोकसभा चुनाब में इस तरीके से अंदर खाने की गुडबाजी को लेकर चुनाब जीतेगी क्या यह सबसे बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है दोस्तों इसलिए जैपी नडडा जी कह रहे हैं कि विधान सबा चुनाब भी होन अंदेशा सिर्फ और सिफ विडियो के बाद नहीं लगाया जा रहा है इस बात का अंदेशा इसने पहले भी लगाया गया जो बीजेपी को एक महिला नेत्री ने जटका दिया जो कि 2014 से लेकर अब तक पार्टी में बनी हुई थी लेकिन 2022 में उनको निलंबित किया गया और रहा है गायत्री रगुराम जहां दोस्तों गायत्री रगुराम उनका बनाम बताया जा रहा है जो कि सीधे तोर पर बताई जा रहे हैं कि महिला नेत्री थी और उनको सांस्क्रितिक शाखा का प्रमुख भी मनाया गया था तो मिलाडू बीजेपी को इससे पहले जटका और साथ ही आरोप लगाया कि बीजेपी में महिलाओं का समान बिल्कुल नहीं होता है गायत्री रगुराम पार्टी की सांस्क्रितिक शाखा की प्रमुख थी जैसे मैंने आपको बताया दोस्तों अब उन्होंने क्या और आरोप लगाय था ये भी सुनिए गायत्री रगु कि वह प्रदेश अध्याक्ष अन्हामलाई पर आरोप लगाया था और ने कहां सच्चे कारिकरताओं कि किसी को परवा नहीं है सच्चे कारिकरताओं को भगाना ही एक मात्र लक्षे है बीजेपी को मेरी शुबकामनाए है वह शुबकामनाई देते हुए पार्टी उन्हों छोड़कर नेता जाने वाल है यह अभी सनजर आ रहा है क्योंकि पार्टी में पदों को लेकर खीचतान इसकदर बढ़ गई है कि मारपीट पर बात आ गई है और कुर्सी से जवाब दिया जा रहा है एक दूसरे को कुर्सी फेके जारी है एक दूसरे पर अब सोचिए इससे दुर्भागेपुन बात क्या हो सकती है जो पार्टी इस देश की सत्ता में विराजमान है उस पार्टी के अंदर खाने इस कदर बवाल मुच रहा है देखे बीजेपी की जो नेत्री गायत्री रगुराम है उन्होंने जब पार्टी छोड़ी थी दोस्तों उससे पहले ही 2022 में निलंबित किया जा चुका था और निलंबित कब किया था निलंबित उनको किया था तब बीजेपी नेता त्रीची सूरिया द्वारा एक महीला सयोगी के खिलाफ असनसध्य भारशा का इस्तिमाल किया घया था जिस पर गुचित्री रगुराम ने विरोध जताय था औ क्योंकि भी फर्क नहीं पढ़ने वाला है क्योंकि हमने जितने भी हमारे पार्टी के नेता हैं कारे करता है उनको गायतरी रगुराम से कोई भी संपर्क रखने से मना किया है कि किसी तरीके का संपर्क आप उस महिला नेत्री से नहीं रखेंगे यह बात उनको कह दी गई ती बाद उनने पार्टी छोड़ दिया दोस्तों साती आरोप क्या लगा है कि महिलाओं का सम्मान नहीं होता है यह साफ तोर पर नजर आ रहा है वही बीजेपी पर आरोप लगा है जो महिला सशक्तिकरण की बात करती है वही बीजेपी जिनके नित्रत में प्रधान मंतरी नेर बीजेपी पर इस तरीके के आरोप उनहीं के महिला नेत्री ने लगाए है तो कि काफी जादा है तो जाहिर सी बात है कि गायतरी रगुराम जो की आक्टर रह चुकी है कोरियोग्राफर रह चुकी है 2014 कि अगर मैं बात करो दोस्तों 2014 में वो राजनीती में आई थी उन्हों प्रमुख बनाया गया और फिर नवंबर 222 में ख़बराइब कि उनको पार्टी से निलम्मित कर दिया गया साफ तौर पर देखे़ निलम्मित किया गया जिसके बाद अब उन्हेंने पार्टी छोड़ दिया और पार्टी क्या कह कर छोड़ा ये सबसे बड़ी बात है जो क के जो चुनाब को लेकर सिविक सेंटर में जिस तरह से शपत ग्रेंड समारो बुलाया गया था और समारो का आयोजन किया गया जिस तरह से वहां आप समझ सकते हैं कि एक्ट का उलंगन करते हुए जो नॉमिनेटेट पार्शत थे उनको पहले शपत दिलाई गई उसका बलके दिल्ली में भी यह जो रूप है भाजपा का जो कि अपना 15 साल का MCD का गढ़ हार गई वह उस भाजपा का जो रूप है वो नजर आया तो जाहिर सी बात है कि 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले भारतिये जनता पार्टी को कई राज्यों में तगड़ा जटका लग सकता और ुदहारणनेें के बारेक निकल का सामने आ रहा है जिसका आक June करना हमारे विजम्धारी है और lead के दो ढूंप हम ने किया इसही है क्या विचार है यह आप हमें बताइएगा वीडियो अगर आपको पसंद आयो तो वीम्हार को यफND को शेयर करना ना भूले नमस्कार